नमस्कार दोस्तों तो स्वागत थे एक बार फिर आपका हमारे इस चैनल पर दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि बारतिया टीम बाकी बचे दोनों वंडे में वेस्ट एंडीस को हरा कर ये सीरीज अपने नाम कर ले तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए अब हम बात कर लेते कि आखिरकार पहले वंडे में क्या हुआ दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि पहले वंडे में वेस्ट एंडीस ने उलट पेर करते हैं बारतिया टीम को एक करारी हार थमा दिये दोस्तों आपको बता दे कि वेस्ट एंडिस ने टोस जीत कर भार्तिया टीम को पहले बले बाजिक के लिए आमंतरित किया जिसके जवाब में भार्तिया टीम की ओपनिंग शुरुआत बहुत ही खराब रही और केल राहूल और रोईत सर्मा कुछ खास स्कोर नहीं बना पए जैसे की अरबार सबको उम्मीद होती है कि विराट कॉली जो की वेस्ट एंडिस के खिलाप बहुत ही बढ़िया फॉर्म में उमेशा रहते है लेकिन इस मुकाबले में विराट कॉली का भी फॉर्म कुछ खास नहीं लगा और विराट कॉली भी बहुत ही जल्दी आउट हो गये लेकिन दोस्तों रिसाप पंद और स्रेह सेयर ने बहुत बढ़िया बलेबाजी करतु है 70 और 71 रन की पारी खेली जिसके बदोलत भारतिया टेम का स्कुली जो है वो 288 के पार पोंच गया उसके बाद लग रहा दोस्तों कि भारतिया मुकाबला आसानी से जिट क्योंकि वेस्टेंडिस की टीम जो है वो इतना बड़ा लक्स आसिल करने में सक्सम नहीं नजर आ रही थी लेकिन दोस्तों इसका उल्टाई हुआ और वेस्टेंडिस का पहला विकेट बहुत ही जल्द 11 रन पे गिर गया लेकिन उसके बाद सिमरन हेटमैर और शेहोप ने बहुत ही बड़िया साजेदारी 200 प्लस से साजेदारी करते हो भारत को पूरी तरस से इस मुकाबले से बाहर कर दिया उसके बाद निकलस पुरन और सेहोप ने मिलकर एक छोटी सी साजेदारी घर के वेस्टेंडिस को इस मुकाबले में बहुत ही बड़ी जीत आसिल करवा इस मुकाबले से दोस्तों अगर भार्तिया टिम को कुछ सीख लेनी है तो वो यह होगी कि दोनों स्पिनर को भार्तिया टिम को एक साथ खिलाना पड़े गया यानि कि उजवेंद्र चाहल और कुल्दीप यादो क्यूंकि दोस्तों मिडल ओवर में रविंद्र जड़े जाहे वो विकेट लेने में उतने सक्सम गेंद्र नहीं है जितने कि योजवेंद्र चाहल और कुल्दीप यादो मिलके मिडल ओवर में विकेट निकालते हैं और अगले वंडे में अगर भारतिया टीम को West Indies के सामने जितना है तो कुल्धिप और चाहल दोनों को एक साथ खिलाना होगा क्योंकि भारतिया टीम के लिए इस वक्त एक बले बाज ज्यादा खेल रहा है जिसकी कोई जरूरत नहीं है लाइक करना ना भूले और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब